बीपीएससी शिक्षक भर्ती रिजल्ट को लेकर एक बड़ी अपडेट आप सभी अभ्यर्थियों के लिए निकल कर आ रही है कि पूरक परीक्षा फल जो है जारी होने जा रही है। जी हाँ दोस्तों, सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है जारी होने जा रही है और नियुक्ति पत्र का जो इंतज़ार कर रहे हैं, स्कूल अलॉटमेंट का इंतज़ार कर रहे हैं, उन सभी अभ्यर्थियों के लिए भी डेट जो है जारी कर दिया गया है। तो एक नया आदेश आप सभी अभ्यर्थियों के लिए आ रही है और जिनका भी चार से पाँच नंबर तक फेल है, कम है, उनका कट ऑफ डाउन होने जा रहा है, यानी कि क्वालिफाई करने जा रहे हैं। ये बड़ी अपडेटर जो है कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव जी की तरफ से बीपीएससी को लिखा गया है कि पूरक परीक्षा जो है यानी सप्लीमेंट्री रिजल्ट जो है जारी की जाए। देख सकते हैं यहाँ पर पूरी अपडेट दे दी गई है कि पत्रों के आलोक में जो है आयोग द्वारा यह सूचित किया गया है कि जो शिकायत पोर्टल के माध्यम से किया गया है वो सही पाया गया है और शिकायतों के आधार पर परीक्षा फल घोषित किया जा रहा है। देख सकते हैं और पत्र के आधार पर जो है रिजल्ट को लेकर जो अपडेट आ रही है, देख सकते हैं टी आर ई टू के आधार पर आयोग से प्राप्त अनुशंसा एवं टी आर ई वन के पूरक अनुशंसा के आलोक में नियुक्ति एवं पदस्थापन की कार्रवाई जो है देख सकते हैं इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक होगी। तो जिन लोगों को स्कूल अलॉटमेंट नहीं हुई है, बाकी है स्कूल फाइनल पदस्थापन नियुक्ति पत्र को लेकर जो है इकतीस जनवरी 2024 तक कंप्लीट कर ली जाएगी। वहीं पे आयोग को ये भी पत्र के माध्यम से कहा गया है कि परीक्षा फल घोषित करने की सूचना दी गई है। साथ में परीक्षा फल जो है 29 जनवरी 2024 तक अनिवार्य रूप से उपलब्ध कराने की बात कही गई है और ताकि नियुक्ति प्रक्रिया जो है ससमय कंप्लीट किया जा सके। ये जो है कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव जी की तरफ से ये अपडेट जो है आयोग को दी है। तो आप लोग जो है इंतज़ार करिए, आप सभी अभ्यर्थियों की रिजल्ट जो है 29 जनवरी 2024 को रिजल्ट जारी कर दी जाएगी और देख सकते हैं स्कूल पदस्थापन की प्रक्रिया जो है कंप्लीट कर ली जाएगी इकतीस एक दो हज़ार चौबीस तक T R E one, T R E two. तो देख सकते हैं पूरक परीक्षा सप्लीमेंट्री रिजल्ट को लेकर लेटर जो है जारी किया गया है 27 जनवरी 2024 के डेट में। तो ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही। तो जिनका भी चार से पाँच नंबर कम वाले अभ्यर्थी है, ये सारे अभ्यर्थी क्वालिफाई करेंगे, पास करेंगे और इन सभी अभ्यर्थियों को नियुक्ति मिलने जा रही है। ये बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है।